बनाने के लिए हम पहले यह आलू ले लेंगे और इसको पीलर की हेल्प से हम पील कर लेंगे सब प्टेटोस को यह सब आलू को हमने पानी में धो लिया है अब यह थोड़ा वो जो काला है इसको भी उतार लीजिए और यह कॉर्नर्स जरा जरा से काट दीजिए और अब आलू को ऐसे करिए इस तरह से आप इनको कट लगाते जाए और यह देखिए यह देखिए हमारे पतले पतले फिंगर चिप्स किसी दा से सब को काट लेंगे हम आलू काटने का एक और तरीका भी है इनको आप ऐसे ऐसे करके भी काट लेजिए फिर यह देखिए हमारे कितने प्यारे फिंगर चिप्स कट रहें कोशिश कीजिए यह सेम साइज के कटें सेम साइज के कटने से यह बने के भी बहुत बड़िया और खुरसूरत भी लगेंगे अगर बाइचांस कोई आपको पीस पड़ा लगे तो आप उसको ऐसे करके पतला कर सकते यह दिखिए अब इसको साफ स्लैप से उठाकर पानी में डाल देंगे और इनको 3-4 पानी से वाश कर लेंगे अगर आप आलू के कॉर्नल्स नहीं वेस्ट करना चाहते आलू नहीं वेस्ट करना चाहते तो आप ऐसे भी इसको काट लीजिए और ऐसे करके फटा-फट इसको चार्चा 6-6 टुकरों में काट के जाए अब यह देखिए पानी कितना हमारा गंदा हो गया अब इसको हम 3-4 पानी से वाश करेंगे तांकि इसको जो स्टार्च है वो निकल जाए अब इनको हम निकाल कर इस किचन टौवल पे डाल देंगे तांकि इसको पानी है वो सूख जाए देखिए आप चाहे तो इसको बॉइलिंग पानी मेंसे भी निकाल सकते 25 परसेंट पकाके वैसे जरूरत नहीं है ऐसे भी बन जाते है इसको आप ऐसे करके सुखा देंगे कि यह ड्राई हो जाए अब इस बॉल में हम कटे हुए सुखे हुए आलू डाल देंगे अब इसके अंदर हम 5 टेबल स्पून भर भर के कॉर्ण फ्लार डाल देंगे नमक नमक बहुत कमी डालीगा क्योंकि सब सॉसिग्स में नमक होता है यह वाइड पैपर मुझे ब्लैक पैपर अब इसको मिक्स कर दीजिए हनी चिली पोटेटो बनाने के लिए फिर इसको अच्छी दान से मिक्स करिए अगर आपको ज्यादा ड्राई लगे तो आप ज़र पानी भी डाल सकते हैं इसमे थोड़ा सा पानी हम और डाल देंगे ताकि यह अच्छी दासे इसके उपर चिपक जाए और मिक्स कर अब तेल हमारा गरम हो चुका है और इसके अंदर हम यह जाल रहे हैं और अब फ्लेम को आप कम कर दीजिए ताकि यह पाग जाए और आब इनको हम पल्टेंगे ताकि यह चारो तरब से रंग लेले अपना अब यह हमारे आधे अब यह हमारे आधे पक गए हैं इनको आम निकाल देंगे देखिए हनी चिली पटैटो बनाने के लिए आपको डबल बारी फ्राई करना होता है एक बार तो हमने वो डाल दिया समान त इसके बाद हम दुबारा से ड्राई कौन लगाकर इसको फिर से फ्रैराई करेंगे ताकि यह बहुत ज्यादा किस्पी हो जाए अभ है हम पहली बार हिवाला ही कर रहेगे हैं इसको फ्राई करने फिर कथा उसमें र्राई बला कोटन करेंगे अब इलको भी हम निकाल लेंगे अब ये बहु लिया और ये जो हमारे एक बारी फ्राइड चिप्स हैं वो हमने इसके अंदर डाल दिये और इसके ऊपर तीन चमज और कॉन फ्राइड डालेंगे और आप इसको बिल्कुल ड्राइड मिक्स करना है अब ये देखिए कॉन फ्राइड हमारा अच्छी तरह से मिक्स हो गया सेकिंड फ्राइड के लिए अब हम सेकिंड फ्राइड करेंगे अब ये गरम तेल में होगा अब ये समझे हमारे 60 परसेंट हनी चिली पटैटो का तेयारी हो चुकी है जब ये थोड़े से फिस्पी और लाल हो जाए तो इनको आप निकाल लीजिए अब ये हमारे डबल फ्राइड हो गया है अब सब को बार निकाल देंगे ये देखिए हमारे तेल का रन बदल गया है इसके उबर जो एक्स्ट्रा परक्त हलकी सी जो थी एक्स्ट्रा इसमें वो पॉंट्प्लार अपने आप ही अलग हो गया है अब हमने वो पैन खाली कर लिया वो थोड़ा सा तेल डाला है अब हम इसके अंदर गार्लिक डाल देंगे जिंजर चौक्ट वाइट अनियन का जो वाइट पाट है ग्रीन अनियन का वाइट पाट हमने इसके अंदर डाल दिया अब इसको हम मिक्स करेंगे अब यह देखिए हमारा जिंजर और गार्लिक पाग गया है और अब इसके अंदर हम शिवला मिर डालेंगे हरी मिर्चे डाल देंगे जो हमने लबी-लबी वर्टिकल काटी थी अब इनको हम ही राएंगे इसको अब मिक्स करके इसके अंदर डाल देंगे इसके अंदर डाल देंगे अब मिक्स करें अब इसके अंदर हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे और उबाली आने रहेंगे अब हमने एक टेबल स्कूर कॉण फ्लार लेके थोड़े से पानी से इसकी सलरी बना लिए इसको भी डाल देंगे इसको द्ला दालने के बाद हम इसको हिलाएंगे और यह अब पक गए अ अब इसके अंदर हम यह अपने कड़क फिंगरs चिक्स डाल देंगे और इनको मिक्स करेंगे अब इसके अंदर हमको मेन इंग्रिडियेंट डालना है यह हनी और हमारे हनी चिल्लो की प्टैटो बिल्कूर रेडी है अगर आपको मेरी बनाईव वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज उनको लाइक करें सब्सक्राइब करें और कमेंट करें तांकि मेरी वीडियो आप तक कोंचती रहें इसके लिए आपको बैल आइकॉन को प्रेस करना पड़ेगा नोटिफिकेशन के लिए लेटेस्ट